So, greetings to all of you. Hello everyone, welcome to the Exam Castle. And today we are going to look at our daily current affairs from 10th and 11th March 2021. आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे आपके डेली इंपॉर्टेंट Current Affairs 10 और 11 मार्च 2021 के। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, एग्जाम ओरिएंटेड होगा, सो इस वीडियो को पूरा देखो। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ओके, सो हमारी फर्स्ट न्यूज़ है आज की, World Test Championship final between India and New Zealand will be played in Southampton. Okay, अब आप जानते ही हो वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप का फाइनल होने जा रहा है 18 जून को। ओके, 18 जून 2021 को। और पहले ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि फाइनल लॉर्ड्स में खेला जाएगा। ओके, बट, uh, बाद में क्लेरिफिकेशन दे दिया हमारे बीसीसीआई प्रेसिडेंट श्री सौरव गांगुली ने कि जो फाइनल है वो खेला जाएगा साउथहैम्पटन में। ओके, सो साउथहैम्पटन में फाइनल खेला जाएगा इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप का। ओके, सो आपको नोट करके रखना है कि वेन्यू जो है तो चेंज हो गया है लॉर्ड्स से साउथहैम्पटन। ओके, नेक्स्ट न्यूज़ देख लो। नेक्स्ट है Amitabh Bachchan to be presented with F I A F award. Okay, F I A F award ये मिलने जा रहा है अमिताभ बच्चन जी को। Okay, so F I A F award जो है, सो इसका फुल फॉर्म देख लो पहले क्या है, इंपॉर्टेंट है। सो वो है the International Federation of Film Archives. Okay, so F I F का फुल फॉर्म भी आपको पता रहना चाहिए, वो है International Federation of Film Archives. Okay, so important है, नोट करके रखो। तो ये अवार्ड मिलने जा रहा है अमिताभ बच्चन जी को। ओके, नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी World Kidney Day. Okay, World Kidney Day important days के कैटेगरी के हिसाब से इंपॉर्टेंट है और वर्ल्ड किडनी डे मनाया गया है 11 मार्च को। ओके, सो आपको ध्यान में रखना है 11 मार्च को मनाया जाता है World Kidney Day. Okay, so इसे भी नोट करके रखो। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी Indian Navy commissions Scorpene class. Okay, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिफेंस न्यूज़ है। So Scorpene class submarine INS Karanj. Okay, so INS Karanj ये जो है इसे कमीशन किया गया है इंडियन नेवी के द्वारा, तो आपको ध्यान में रखना है आईएनएस करंज का नाम। ओके, सो आईएनएस करंज ये कमीशन किया गया है इंडियन नेवी के द्वारा और ये स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है। ओके, सो ये स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है, इतना आपको नोट करके रखना है। और इस कैटेगरी में थर्ड सबमरीन है। ओके, सो आईएनएस करंज आपको नोट करके रखना है। सो इंपॉर्टेंट है डिफेंस न्यूज़ के कैटेगरी में। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। New chairman of United Nation panel of external auditors. Okay, so UN panel of external auditor के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं, तो इनका नाम आपको बताना है। और इनका नाम इंडियन ही है एक्चुअली ये, तो उनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। ओके, और गिरीश चंद्र मुर्मू ये सीएजी है इंडिया के। ओके, और सीएजी क्या होता है? Comptroller and auditor general. Okay, यहाँ पर मैंने आपके लिए मेंशन करके दिया है। सीएजी होता है आपका the comptroller and auditor general. Okay, so India के सीएजी है गिरीश चंद्र मुर्मू। ओके, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इनका नाम, और ये अपॉइंट हुए हैं new chairman of UN panel of external auditor. Okay, so आपको ध्यान में रखना है। सो न्यू चेयरमैन, कहीं कहीं यहाँ पे न्यू प्रेसिडेंट भी मेंशन किया हुआ रहता है, सो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बस आपको एग्जामिनेशन बॉडी जो होती है, ओके, सो उसका नाम आपको पता रहना चाहिए कि जो इम्पोर्टेंट बॉडी है, स्टैटिक बॉडी आपकी, वो उसका नाम सिर्फ ध्यान में रखो, और उसके चेयरमैन, प्रेसिडेंट, सीईओ, एमडीज जितनी भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स होते रहती है उन्हें नोट करके रखो। तो यहाँ पर हमने देखा new chairman of United Nation panel of external auditor, और ये बने हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट न्यूज़ देख लो। नेक्स्ट न्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Russia and China signs MOU. MOU होता है हमारा memorandum of understanding. Okay, so Russia और चाइना ने एमओयू साइन किया है, okay, to build lunar space station. Okay, lunar space station बनाने जा रहे हैं रशिया और चाइना, तो इसके लिए उन्होंने साइन किया है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। तो इसे भी नोट करके रखो, इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट न्यूज़ है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल न्यूज़, और वैसे भी ये अवार्ड जो है तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो देख लो। The winner of 2020 Ibrahim prize for okay achievement in African leadership. तो अफ्रीकन लीडर्स को ये दिया जाता है। ओके, सो अफ्रीकन लीडरशिप को यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया जाता है। So the winner of 2020 Ibrahim prize for achievement in African leadership, तो ये दिया गया है नाइजर के प्रेसिडेंट को। ओके, नाइजीरिया से इसे कंफ्यूज मत करो, नाइजर सेपरेट कंट्री है। ओके, सो नाइजर के जो प्रेसिडेंट है जिनका नाम है Mahamadou Issoufou. Okay, so Mahamadou Issoufou इन्हें दिया गया है ये अवार्ड, और ये प्रेसिडेंट है नाइजर के। सो मोहम्मदू इसोफू, इनका नाम आपको ध्यान में रखना है। ओके, इन्हें अफ्रीकन लीडरशिप का इब्राहिम प्राइज 2020 दिया गया है। अब नाइजर कंट्री की बात हो रही है तो ये अफ्रीकन कंट्री है, और हमें स्टैटिक जीके के हिसाब से करेंसी और कैपिटल पता रहना चाहिए जो ट्रेंडिंग कंट्रीज़ होती है उनकी। सो नाइजर थोड़ी यूनिक है, थोड़ी नई कंट्री है बहुत से स्टूडेंट्स के लिए, तो मैं यहाँ बता देता हूँ। नाइजर की सबसे पहले हम करेंसी देखेंगे। ओके, और करेंसी है नाइजर की, यहाँ मेंशन किया है आपके लिए West African C F A franc. Okay, so franc आप सिंपली ध्यान में रखो, और पूरी करेंसी का नाम है इसका West African C F A franc. Okay, so I hope clear है। फ्रैंक ध्यान में रखो, एक करेंसी है। और कैपिटल जो है आपके नाइजर की, तो कैपिटल का नाम है नीमी। ओके, नियामी भी आप कह सकते हो। सो नियामी ये कैपिटल है आपके नाइजर की। सो स्टैटिक जीके के हिसाब से ये पॉइंटर्स काफ़ी ज़्यादा क्रूशल है, इसे आप नोट करके रखो। उसके बाद में फाइनली देख लो, आज की जो एक और ब्रेकिंग न्यूज़ है, उत्तराखंड के जो हमारे न्यू चीफ मिनिस्टर है उनका नाम आपको पता रहना चाहिए और उनका नाम है तीरथ सिंह रावत। ओके, सो तीरथ सिंह रावत ये आज न्यू चीफ मिनिस्टर बन गए हैं उत्तराखंड के। ओके, काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकल इम्ब्रोग्लियो चल रहा था उत्तराखंड में, सो आज फाइनली न्यू सीएम अपॉइंट हो चुके हैं तीरथ सिंह रावत। ओके, सो इनका नाम आपको ध्यान में रखना है। तो ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट Current Affairs. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स और अवार्ड्स है, इन्हें नोट करना है आपको। एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं जो आज हमने देखा। सबसे पहली न्यूज़ है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जो इंडिया न्यूजीलैंड के बीच होने जा रही है 18 जून 2021 को। पहले इसका वेन्यू लॉर्ड्स था, ओके, बट अब उसे शिफ्ट कर दिया गया है साउथहैम्पटन में। ओके, सो इसे नोट करके रखो। उसके बाद में हमने देखा अमिताभ बच्चन को अवार्ड मिलने जा रहा है, अमिताभ बच्चन जी को, तो वो अवार्ड का नाम है एफ I F award. Okay, और एफ I F है आपका the International Federation of Film Archives. Okay, उसके बाद में वर्ल्ड किडनी डे हमने देखा और वर्ल्ड किडनी डे मनाया जाता है 11 मार्च को। ओके, सो इम्पॉर्टेंट है, इसे नोट करके रखो। उसके बाद में हमने देखा कि इंडियन नेवी ने कमीशन किया है सबमरीन क्लास की जो उनकी ये है सबमरीन, सो उसका नाम आपको बताना है और उसका नाम है I N S Karanj. Okay, so I N S Karanj इस कैटेगरी में थर्ड सबमरीन है जो कमीशन की गई है। ओके, उसके बाद में हमने देखा new chairman of UN panel of external auditors, तो ये बने हैं गिरीश चंद्र मुर्मू जो इंडिया के सीएजी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, और आपको सीएजी का फुल फॉर्म भी पता रहना चाहिए, तो वो होता है comptroller and auditor general. Okay, so इसे भी नोट करके रखो। उसके बाद में नेक्स्ट हमने देखा रशिया एंड चाइना ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है to launch lunar space station. Okay, so lunar space station बनाने जा रहे हैं रशिया और चाइना, सो इंपॉर्टेंट है न्यूज़। उसके बाद में हमने देखा the winner of 2020 Ibrahim prize for achievement in African leadership, तो वो दिया गया है नाइजर के जो प्रेसिडेंट है और उनका नाम आपको ध्यान में रखना है, उनका नाम है मोहम्मदौ इसोफू। ओके, सो मोहम्मदौ इसोफू है नाइजर के आपके प्रेसिडेंट है। नाइजर की बात हो रही है, सो नाइजर की करेंसी कैपिटल हमें पता रहना चाहिए स्टैटिक जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो करेंसी है वहाँ की West African C F A franc. Okay, और वहाँ की जो कैपिटल है तो कैपिटल है नियामी। ओके, सो इतना आपको नोट करके रखना है। उसके बाद में फाइनली हमने देखा कि तीरथ सिंह रावत ये बन गए हैं न्यू चीफ मिनिस्टर आपके उत्तराखंड के। तो ये थी हमारी आज की important news. Okay, world kidney day भी इंपॉर्टेंट है, 11 मार्च, इसे भी नोट करके रखो। सो ये थी हमारी आज की इंपॉर्टेंट Current Affairs की सारी डिटेल्ड न्यूज़। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ, साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल exam castle को। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye bye, take care and I wish you all the very best.